नाग चंपा एक मोस्ट फेमस ब्रांड है जो कि फ्लोरा इंसेंस के बेस में ही उनकी कंपनी है, मतलब वो फ्लोरा अगरबत्ती ही बनाती है। तो इसी तरीके से हमने भी एक अपना Formulation रेडी किया है और इसमें काफ़ी सारे मेहनत लगी हुई है। पाउडर्स को अच्छी अच्छी जगह में शिफ्ट करने में काफ़ी समय लगा, तब जाके जो है हमारी एक फ्लोरा स्टिक तैयार होती है और इसके लिए काफ़ी मेहनत लगती है। जैसा कि आप जानते होंगे, आम अगरबत्ती आप चारकोल डाले, सॉडस्ट डाले और जोस पाउडर डाले, मशीन में डाले, आपका जो है अगरबत्तियाँ बन जाती है। इंग्रेडिएंट्स होते हैं पाउडर के, वो सही जगह पे सही मात्रा पे लगनी चाहिए, तभी आपका फार्मूला जो है सक्सेसफुल होगा। जैसा कि आप जानते होंगे कि कुछ टाइम पहले मैंने एक छोटी सी पोस्ट की हुई थी जिसमें मैंने 3 कैटेगरी की वीडियो लाने के बारे में बताया था, जिसमें था हैंडमेड फ्लोरा अगरबत्ती और उसमें धूना चंदन का एक Formulation था और तीसरा था मशीन मेंटेनेंस के ऊपर। तो सबसे ज़्यादा कमेंट्स जो है हैंडमेड फ्लोरा बत्ती के ऊपर ही आया है, मसाला बत्ती के ऊपर ही आया था। और लोगों की काफ़ी क्वेश्चन थे, काफ़ी कमेंट्स थे कि हमें इस हैंडमेड अगरबत्ती का Formulation चाहिए, बनाने का प्रोसेस चाहिए, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स कितने कितने रेशियो में डालना होता है, वो सारी चीज़ें हमको जानना है। तो उसी के पर्पज़ से आज का हमारा वीडियो है और ये expensive incense stick handmade flora बत्ती के बारे में जो है बात करेंगे, Formulation के बारे में बात करेंगे, कितना कितना इंग्रेडिएंट्स हमारा कितना कितने रेशियो में लगेगा, कौन कौन से मटेरियल्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी, उन सारी चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो हेलो गाइस, मैं हूं मनीष और कैसे हो सब, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे से होंगे। और टॉपिक में जाने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि आने वाले समय में कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल के ज़रिए से मिलती रहेगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या है फ्लोरा इंसेंस, मतलब फ्लोरा बत्ती कैसे इनका नाम पड़ा और इनको मसाला बत्ती भी जो है कहा जाता है। तो फ्लोरा एक्चुअल में फूलों की जो फ्रेगनेंस होती है तो उनके बेस पे इनका नाम पड़ा। एग्जाम्पल्स मैं आपको समझाता हूँ। जैसा कि आप पहले समय में जब अगरबत्तियाँ बनती थी तो इनके बेस में ही बनती थी, मतलब जो पाउडर्स हैं और जो फूलों की एसेंशियल ऑयल जो है इनको कहा जाता है। जैसा कि आप जानते होंगे कि जो पहले की अगरबत्तियाँ बनती थी वो फूलों से रिलेटेड होती थी, मतलब जो फूल का स्मेल होता था, रजनीगंधन हो गया, गुलाब हो गया, मोगरा हो गया, जैस्मिन हो गया, चंपा हो गया, तो इन सारी जो फ्लावर्स हैं तो इन फ्लावर के बेस में ही जो है अगरबत्तियाँ बनती थी। उस टाइम हमारी जो परफ्यूम्स, जो कंपाउंड्स जो अभी रेडी हो रहे हैं वो उस टाइम पे नहीं थे। और बहुत सारी अभी तो केमिकल से लेसेस और काफ़ी सारे कंपाउंड से रिलेटेड परफ्यूम्स आ गई हैं, फैंसी परफ्यूम आ गई हैं, तो वो अलग चीज़ें हैं। लेकिन पहले की जो इंसेंस होती थी, मतलब जो स्टिक होती थी, वो बहुत अलग होती थी। जैसा कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तो ये है हमारी फ्लोरा स्टिक और ये मैंने हैंड रोल मेथड से ही बनाया था और पहले भी हैंड रोल ही बनता था, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। मतलब मैसूर सैंडल का मैंने फ्रेगनेंस इसमें दिया हुआ है। और इसमें जो है आप देखोगे कि फ्लोरा जो स्टिक होती है, मसाला बत्ती होती है, उसमें पाउडर की एक कोडिंग होती है। तो वो पाउडर की कोडिंग इसमें की जाती है, जिनसे ये एक अच्छे से अच्छा और ट्रेडिशनल देखा जाए तो भारत में और भारत से अलग अदर कंट्रीज़ में इनकी काफ़ी डिमांड है। और इनकी प्राइसिंग जो है लोएस्ट से लेके हाईएस्ट, मतलब बहुत महंगी रेंज तक भी जाती है। जैसा कि एग्जांपल के लिए मैं एक अगरबत्ती आपको बताता हूँ, नाग चंपा। नाग चंपा एक मोस्ट फेमस ब्रांड है जो कि फ्लोरा इंसेंस के बेस में ही उनकी कंपनी है, मतलब वो फ्लोरा अगरबत्ती ही बनाती है। तो कभी आपको मौका मिले तो वो अगरबत्ती आप ज़रूर ट्राई कीजिए। फिलहाल जो है ये हम अपने हाथ से ही बनाए हैं, मतलब जो हम Formulation मैं रेडी किया हूँ तो उनके बेस पर ही ये अगरबत्तियाँ रेडी हुई है, जैसा कि आप देख सकते हो। और इसकी स्मेल काफ़ी अच्छी है, मतलब ये अभी पेपर से निकालने पर ही स्मेल कर रही है, तो जलाने के बाद इसकी खुशबू कितनी अच्छी होगी, फ्रेगनेंस कितना लास्टिंग होगा, ये आप जान सकते हो। तो इसी तरीके से हमने भी एक अपना Formulation रेडी किया है और इसमें काफ़ी सारे मेहनत लगी हुई है। इसके लिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स जो है वो हमने रेडी किया। उसके बाद इसमें प्रैक्टिकल जो चीज़ें हैं उसको अच्छे से बैठाने में, पाउडर्स को अच्छी अच्छी जगह में शिफ्ट करने में काफ़ी समय लगा, तब जाके जो है हमारी एक फ्लोरा स्टिक तैयार होती है। और इसके लिए काफ़ी मेहनत लगती है। जैसा कि आप जानते होंगे आम अगरबत्ती आप चारकोल डाले, सॉडस्ट डाले और जोस पाउडर डाले, मशीन में डाले, आपका जो है अगरबत्तियाँ बन जाती है। लेकिन इसमें ऐसा काम नहीं है। इसमें फिटिंग आपकी मसाला जो होती है, जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं पाउडर के, वो सही जगह पे सही मात्रा पे लगनी चाहिए, तभी आपका फार्मूला जो है सक्सेसफुल होगा। तो आज का ये फार्मूला जो है हमारा सक्सेसफुल होगा, 100% गारंटी है। और एक Export Quality के जो है मसाला अगरबत्ती हमारी बनेगी। तो इसमें कौन कौन से मटेरियल्स क्या क्या कितने कितने रेशियो में लगेगा, उन सारे चीज़ों के बारे में अभी जो है हम बात करेंगे। और ये हमारा फर्स्ट पार्ट होगा जो कि अभी हम पाउडर्स के रेशियो ही बताएंगे। और नेक्स्ट पार्ट जो होगा, सेकंड पार्ट होगा, उसमें मैं सारा प्रैक्टिकल करके आपको दिखाऊंगा, जैसा कि मैंने काउ डंक वाली वीडियो में पूरा मसाला बना के आपको दिखाया था। तो वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखें, हो सकता है कि थोड़ा बड़ा बन जाए क्योंकि इसमें काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स हमको ऐड करने हैं, तो इनको बताने में थोड़ा समय लग जाएगा, लेकिन आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम अपने Formulation को लेकर। ये हमारी तीन कैटेगरी में Formulation होगी, फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप और थर्ड स्टेप। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, आप चाहे तो नोट डाउन भी करके रख सकते हैं ताकि इन फ्यूचर आप इसे बनाना चाहें तो आसानी से बना सकेंगे।
तो सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप में बात करेंगे। इसके लिए आपको एक जो कोडिंग होती है, तो कोडिंग पाउडर सबसे पहले आपको रेडी करना है। कोडिंग पाउडर क्या होता है, जैसा कि ये स्टिक है, तो स्टिक में आपको ये ऑरेंज कलर की जो आपको पाउडर्स दिख रही है, तो ये हमें पहले रेडी करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, वाइट डस्ट आपको लेना है। वाइट पाउडर जो होती है जिससे कलर अगरबत्तियाँ और वाइट अगरबत्ती बनती है, तो वो पाउडर आपको लेना है 500 ग्राम। और उसमें आपको देना होगा कलर, जो पिगमेंट कलर होती है, जो हम स्टिक के नीचे कलर करते हैं। जैसा कि इसमें ऑरेंज कलर हुआ है, तो वो कलर आपको लेना है। जो भी कलर आप चाहो, रेड हो गया, ब्लू हो गया, येलो हो गया, पिंक हो गया, जो कलर चाहिए वो कलर आप उस पाउडर में मिक्स करो। कलर आपको लेना होगा 20 ग्राम। 500 ग्राम आपको वाइट पाउडर चाहिए, कलर चाहिए 20 ग्राम। अब उसके बाद क्या करना है आपको, जो भी परफ्यूम का स्मेल होगा, जो फ्लोरल स्मेल होती है, जैसे कि हमारा मोगरा हो गया, चंदन हो गया, गुलाब हो गया, जैस्मिन, चंपा, तो इस टाइप के फ्रेगनेंस का आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसी टाइप के जो है कोई भी आप फ्रेगनेंस एक उनका जो आप अगरबत्तियाँ बनाना चाहते हैं, जिस फ्रेगनेंस में बनाना चाहते हैं, उसका स्मेल आपको देना होगा। पहले पाउडर को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए, फिर उसमें आपको 15 ग्राम जो है परफ्यूम ऊपर से छिड़कना होगा। छिड़क के आपको अच्छे से मिक्स करके एक साइड में आप किसी बर्तन में भर के उसको रख दीजिए। ये तो हो गया हमारा स्टेप फर्स्ट। अब सेकंड स्टेप में चलते हैं। तो सेकंड स्टेप में आपको देना होगा चारकोल। चारकोल पाउडर लगेगा, अच्छा फाइन क्वालिटी का आपको चारकोल पाउडर लेना है और वो आपको लगेगा 500 ग्राम। उसके बाद है हमारा सबसे बड़ा जो जिससे हम हैंडमेड अगरबत्तियाँ बनाते हैं, हलमटी बेस्ड अगरबत्ती हमारी बनेगी, तो इसमें हम हलमटी का ही यूज़ करेंगे। और हलमटी का सबसे बड़ा रोल है हैंडमेड अगरबत्ती बनाने के लिए। बिना हलमटी के आपका हैंडमेड अगरबत्ती नहीं बनेगा, और बनेगा भी तो अच्छी क्वालिटी में नहीं बनेगा। तो हलमटी का पाउडर आपको लेना है 200 ग्राम। और उसके बाद आपको लेना होगा जिगट पाउडर। जिगट पाउडर आपको लेना है 200 ग्राम। जिगट पाउडर के अलावा और कोई दूसरा पाउडर नहीं चलेगा। जोस, ग्वारगम, इन सब की ज़रूरत नहीं है हैंडमेड बनाने के लिए, आपको चाहिए जिगट पाउडर। तो जिगट पाउडर आपको लेना होगा 200 ग्राम। उसके बाद हम डालेंगे इसमें राल पाउडर। राल पाउडर जैसा कि आप लोभान वगैरह बनाते होंगे तो आपको ध्यान होगा कि राल पाउडर में एक अच्छी स्मेल होती है, मतलब जो लोभान आप जलाने के बाद जो स्मेल आती है वही स्मेल हमारा राल पाउडर पे होता है। तो राल पाउडर आप डालिए 100 ग्राम। उसके बाद हमें हीना पाउडर देना है। हीना एक फ्रेगनेंस वाली पाउडर होती है जिनका हम इस मसाला बनाने के लिए, प्रीमिक्स बनाने के लिए यूज़ करेंगे। तो हीना पाउडर भी आपको 100 ग्राम लेना होगा। इसमें सॉ डस्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, सॉ डस्ट आप बिल्कुल ना डालिए, उसमें फ्रेगनेंस का जो क्रिएशन होगा वो चेंज कर देता है, क्योंकि ऑलरेडी हमारे काफ़ी सारे इसमें पाउडर्स मिले हुए हैं, तो सॉ डस्ट डालने की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो ये हो गया हमारा सेकंड मेथड। इनको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब फिर इसको आपको साइड में रख लेना है। उसके बाद है हमारा तीसरा स्टेप। तीसरा स्टेप में आपको क्या देना होगा, तीसरा स्टेप का आप बहुत अच्छे से ध्यान से इसको सुनिए, क्योंकि ये ज़्यादा ज़रूरी है। अगर इसमें कुछ मिस्टेक हो गई तो अच्छी क्वालिटी की अगरबत्तियाँ नहीं बनेगी। तो तीसरे स्टेप में हमको एक पेस्ट रेडी करना है। वो पेस्ट कैसे होगा वो सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। ये एक हमारा चाशनी के जैसा पेस्ट रेडी करना होगा, क्योंकि जो पाउडर्स हैं उनके साथ हमको इसको मिक्स करना है, कंबाइन करना है। तो उनके लिए पेस्ट आपको बनाना होगा। पेस्ट बनाने के लिए सबसे पहला जो मटेरियल्स है, इंग्रेडिएंट है, वो लगेगा आपको हलमटी पेस्ट। जैसा कि अभी सेकंड प्रोसेस में मैंने हलमटी पाउडर के बारे में बताया, तो इसी तरीके से हलमटी पेस्ट भी होता है। और ये पेस्ट काफ़ी अच्छी फ्रेगनेंस करती है, मतलब बूस्टिंग का जो प्रोसेस है वो इस पेस्ट से ही आएगा। तो पेस्ट आपको देना होगा 50 ग्राम घी। घी आपको लगेगा इसमें 30 ग्राम। उसके बाद हमें देना होगा गुड़। गुड़ एक्चुअल में गुड़ डालने का प्रोसेस ये है, जो स्टिक में नमीपन होती है, मतलब थोड़ा मॉइस्चर होता है, गीलापन होता है, जिनके नाम से हम गीला हैंडमेड अगरबत्ती ही बोलते हैं, गीला बत्ती बोलते हैं, तो इनके वजह से ही बोला जाता है। तो गुड़ क्या करेगा, गुड़ इसमें नमी बना के रखेगा और हमारी जो प्रीमिक्स होगी वो थोड़ी सी लचीली बनेगी। तो इसके लिए गुड़ का जो है यूज़ किया जाता है। गुड़ लेना है आपको 100 ग्राम। उसके बाद अगला जो इंग्रेडिएंट है वो है हमारा DEP oil. DEP oil जो आप अगरबत्ती परफ्यूमिंग के लिए यूज़ करते हैं वही वाला DEP oil आपको यूज़ करना है। और DEP oil आप कितना डालोगे, 100 ग्राम। 100 ग्राम आपका DEP oil होगा। तो इन मटेरियल्स को लेने के बाद आप एक बर्तन में इसे डाल लीजिए। बर्तन में डालने के बाद इनको आप सिलेंडर या चूल्हे की मदद से आप इसे थोड़ा सा आग दे दीजिए। आग देने का मतलब ये है कि वो जो गुड़ है वो गुड़ पिघलने के बाद इसको चाशनी के रूप में ले लेगा। इन सारी मटेरियल्स को, आपका हलमटी पेस्ट और उसके बाद है हमारा घी, उसके बाद है गुड़ और DEP oil. तो इन सारी चीज़ों को ये एक पेस्ट के रूप में बना देगा। पेस्ट रेडी होने के बाद एक सबसे बड़ा प्रोसेस वो आपको करना है, उसको थोड़ा सा आप ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद आपको उसमें डालना है परफ्यूम। अब परफ्यूम को आप कैसे सेलेक्ट करेंगे, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि परफ्यूम वैसा ही होना चाहिए जैसे फ्लोरल जो नोट होते हैं तो उनके बेस में जो है आपको परफ्यूम सेलेक्ट करनी है। जैसे फ्लोरल नोट में आप देखें तो हमारा हो जाता है गुलाब हो जाता है, मोगरा हो जाता है, चंदन हो जाता है, जैस्मिन हो गया, चंपा हो गया, और ऐसे फूलों की खुशबू वाली परफ्यूम्स आपको ऐड करनी है, चाहे वो कोई भी परफ्यूम हो। बस इतना ध्यान रखिए जो फैंसी नोट्स की परफ्यूम है उसका यूज़ ना करें आप। फ्लोरा अगरबत्ती है वो थोड़ी सी अलग कैटेगरी में चली जाएगी, तो फ्लोरा अगरबत्ती बनाने के लिए फ्लोरा जैसे परफ्यूम का आप यूज़ करें, उनका नोट उसी के तरीके से आएगा। अब इस परफ्यूम को आपको डालना होगा ठंडा होने के बाद 50 ग्राम इसके ऊपर पेस्ट के ऊपर आपको डालना है, फिर उसको अच्छे से और मिक्स करना है।
मिक्स करने के बाद चौथा स्टेप होगा आपका मिक्सिंग का। मिक्सिंग आप कैसे करेंगे, जो हम चारकोल, हलमटी, जिगट और राल और हीना पाउडर, इन पांचों पाउडर्स को आपको मिक्स करके जो रखे हुए हैं आप, उनमें आपको ये जो पेस्ट जो रेडी हुआ है आपको उसके साथ आपको मिक्स करनी है। मिक्स करने के बाद हल्का जो पानी का रेशियो आपको देना है, पानी इसमें बहुत कम ही लगेगा, मिनिमम मान के चलिए 250 से 300 ग्राम तक इसमें पानी लगेगा, क्योंकि जो हमारा पेस्ट है वो ऑलरेडी वो लिक्विड फॉर्म में बना हुआ है। तो पानी कम से कम डालिए, फिर उसको धीरे धीरे मिक्स कर लीजिए और मिक्स करते करते ये आपके आटा के फॉर्म में बन जाएगा। जैसा कि मैंने काउ डंक वाली वीडियो में बताया था कि वो चीज़ें हम मिक्स करते जाते हैं तो वो आटे के फॉर्म में बन जाता है। तो इस तरीके से जो है हमारा इंग्रेडिएंट का प्रीमिक्स रेडी होगा। और प्रीमिक्स रेडी होने के बाद आपको हैंडमेड प्रोसेस से ही बनानी है। तो हैंडमेड प्रोसेस आपको हाथ से रोल करनी होगी, किसी चीज़ें आप रख लीजिएगा उसमें आपको रोल करनी होगी। ये प्रोसेस मैं आगे सेकंड पार्ट में आने वाली वीडियो में सारे चीज़ें करके दिखाऊंगा, बताऊंगा Formulation कैसे होगा, पाउडर्स कौन कौन से लगेंगे, कितने कितने रेशियो में लगेगा, वो तो मैं अभी बता ही चुका हूँ। तो इस तरीके से बनेगा आपका हैंडमेड फ्लोरा अगरबत्ती और ये काफ़ी जो है प्रीमियम क्वालिटी की स्टिक आपकी बनेगी और जो है प्राइसिंग थोड़ी सी महंगी होगी, लेकिन अगर आपको एक प्रीमियम क्वालिटी का, Export Quality का आपको इंसेंस चाहिए, हैंडमेड अगरबत्ती चाहिए, फ्लोरा अगरबत्ती चाहिए, तो आप प्राइस को ना सोचिए और बनाइए एक Export Quality की हैंडमेड फ्लोरा अगरबत्ती। और ये जो फार्मूला है वो 100% सक्सेसफुल है, क्योंकि ये मैं अपने तरीके से इसे एक्सपेरिमेंट करके आप लोगों के बीच में मैं शेयर कर रहा हूँ। तो वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दूसरे पार्ट में जिसमें मैं कंप्लीट प्रोसेस आपको दिखाऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।